इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है मूल बिंदु से बिंदु x1, y1 की दूरी ज्ञात कीजिए। और ये क्वेश्चन आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि ये क्वेश्चन हमारा 2014 में आ भी चुका है और उसके बाद इस तरीके का क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ है, तो इस साल इस तरीके का एक क्वेश्चन आ सकता है। तो आप इस क्वेश्चन को निश्चित उत्तरीय क्वेश्चन के लिए जरूर तैयार करके जाएं। इस क्वेश्चन के इस साल आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको दो बिंदुओं के बीच दूरी का जो फॉर्मूला होता है वो आपको पता होना चाहिए। अगर वो आपको फॉर्मूला पता होगा तो आप इस तरीके किसी भी क्वेश्चन को आराम से कर लेंगे। अब जिन स्टूडेंट को दूरी वाला फॉर्मूला पता है तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन जिन स्टूडेंट को दूरी वाला फॉर्मूला नहीं पता उनको मैं आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ, वहां से उस फॉर्मूले को वो नोट कर लेना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब आगे हम इस वीडियो में देखते हैं कि इस क्वेश्चन को हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो पहले इस क्वेश्चन को मैं आपको इस डायग्राम से समझा देता हूँ। डायग्राम से क्वेश्चन आपकी जल्दी समझ में आ जाएगा। हमें क्वेश्चन में दे रखा है एक मूल बिंदु, तो यहाँ पर हम एक पॉइंट मान लेंगे, ये हमारा मूल बिंदु हो जाएगा जिसके निर्देशांक हो जाएंगे यहाँ पर जीरो कॉमा जीरो। और दूसरा हमें पॉइंट दे रखा है x one comma y one, इसे मान लेंगे हम बी पॉइंट। और इन्हीं दोनों पॉइंटों के बीच की हमें दूरी ज्ञात करनी है। अब दूरी सूत्र जिन स्टूडेंट्स को पता होगा तो उस फॉर्मूले में हमें x one, y one, x two, y two इनकी वैल्यू की जरूरत पड़ेगी। तो हम यहाँ पर एक्स वन, वाई वन और एक्स टू, वाई टू को लेट कर लेंगे। जो हमारा मूल बिंदु है उसे मान लेंगे हम एक्स वन, वाई वन, और जो हमें क्वेश्चन में दूसरा पॉइंट दे रखा था एक्स वन, वाई वन उसको मान लेंगे हम एक्स टू, वाई टू। तो ये निर्देशांक मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं, यहाँ से आप नोट कर लेना। एक्स वन की वैल्यू हो जाएगी जीरो, वाई वन की वैल्यू हो जाएगी जीरो, एक्स टू की वैल्यू हो जाएगी एक्स वन और वाई टू की वैल्यू हो जाएगी वाई वन। इन वैल्यू को आप यहाँ पर नोट कर लेना, इन वैल्यू की जरूरत हमें आगे पड़ने वाली है। अब देखते हैं हम दूरी वाले सूत्र को। तो यहाँ पर हम लिख देंगे अतः दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी, तो दूरी ए बी बराबर हो जाएगी यहाँ पर, और ये आपका फॉर्मूला होता है, यहाँ से आप इसको नोट कर लेना कि अंडर रूट में x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये हमारा दो बिंदुओं के बीच में दूरी निकालने का फॉर्मूला होता है। अब जिन स्टूडेंट को ना पता हो वो यहाँ से इस फॉर्मूले को नोट कर लें। और इन सब की वैल्यू हमने स्टार्टिंग में निकाल ली थी तो उन वैल्यूज को हम यहाँ पर रख देंगे। एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर एक्स वन, एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर जीरो, वाई टू की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर वाई वन और वाई वन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर जीरो। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा ब्रैकेट में x one minus zero का होल स्क्वायर प्लस दूसरे ब्रैकेट में y1 one माइनस ज़ीरो का होल स्क्वायर। अगर हम x1 में से भी या y1 में से भी ज़ीरो को माइनस करेंगे तो हमारा x1 और y1 ही आना है। तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा अंडर रूट में x1 का whole square plus y1 का होल स्क्वायर। अगर हम इनका होल स्क्वायर भी करेंगे तब भी हमें x1 का whole square plus y one का होल स्क्वायर ही प्राप्त होना है। तो यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। अब इसको हम कैसे लिखेंगे वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिख ही रहा होगा ए बी बराबर अंडर रूट में एक्स वन का स्क्वायर प्लस वाई वन का स्क्वायर। और यहाँ पर हमने दूरी निकाली है तो यहाँ पर हम मात्रक लिख देंगे, ठीक है। जब भी हम दो पॉइंटों के बीच की दूरी को निकालते हैं तो जो भी हमारी दूरी आती है उसको हम मात्रक में लिख देते हैं। तो जो हमसे क्वेश्चन में पूछ रखा था कि मूल बिंदु और एक बिंदु हमें दे रखा था एक्स वन और वाई वन, इनके बीच की दूरी को हमें ज्ञात करना था, तो वो हम यहाँ पर ज्ञात कर चुके हैं, जो कि आपको सामने दिख भी रही होगी। तो इसके आंसर को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि अतः मूल बिंदु से बिंदु x1 y1 की दूरी कितनी हो जाएगी। यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिख भी रहा होगा कि अंडर रूट में x1 का स्क्वायर प्लस y1 का स्क्वायर मात्रक ये हमारी दोनों पॉइंटों के बीच की दूरी हो जाएगी। सिंपल सा क्वेश्चन था, बस इसमें आपको दूरी वाला फॉर्मूला पता होना चाहिए। अब जिन स्टूडेंट को इस तरीके के क्वेश्चन करना नहीं आता था तो उन स्टूडेंट को इस तरीके के क्वेश्चन करना आ गया होगा। फिर भी अगर इस क्वेश्चन में कोई भी आपको डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना। एक नंबर के लिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आप 2025 के एग्जाम के लिए जरूर तैयार करके जाएं। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चन देखना चाहते हो तो मैंने इसकी एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है। उस प्लेलिस्ट में आपको एक नंबर वाले, दो नंबर वाले, चार नंबर वाले, पांच नंबर वाले सभी प्रकार के most repeated question, most important question ही मिलने वाले हैं। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना और उस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।